हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco X6 Android mobile phone में आप अपने Bluetooth की keeps stopping problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम अपने मोबाइल फोन का Bluetooth किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ हम कनेक्ट करते हैं ना, तो हमारे Bluetooth वाले पेज पर जो है keeps stopping लिखा हुआ जाता है। तो इस Bluetooth की keeps stopping problem को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले Bluetooth को बंद कर देना है और यहाँ पर आपको जो है अपने मोबाइल फोन को एक बार रिबूट करना है। फोन को रिबूट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको ये बीच वाला बटन जो है नीचे की साइड रिबूट की तरफ आपको सरका देना है। इससे आपका फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ही होता है हमारे फोन के android सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रिबूट करने से। अगला काम ये करना है, आपको फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है अपडेट है या नहीं है। इसके पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू रखिए। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फोन जो लिखा हुआ है, अबाउट फोन के सामने अगर कोई भी अपडेट का बटन यहाँ पे दिखाई देता है तो उसे अपडेट पे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने Bluetooth का ना डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, आप अपने मोबाइल फोन का ये जो गूगल फाइल का जो ऐप होता है, गूगल फाइल का ये जो ऐप है इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ये ब्राउज का ये जो दूसरा ऑप्शन है बीच वाला, ब्राउज पे टैप करेंगे ना तो आपका ये पेज आएगा। इसमें आपको ये apps, apps ये जो लिखा हुआ है apps पे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप, सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब आपका ये पेज आता है, इसमें आपको नीचे की साइड ना Bluetooth का ऑप्शन आपको ढूंढ लेना है। तो यहाँ पर देखिए आपको जो है ना Bluetooth का ये ऑप्शन मिल जाता है, ये वाला Bluetooth के सामने जो थ्री डॉट का ऑप्शन है इसे टैप करना है। आपका ये छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होगा, ठीक है, ऐप इन्फो का, Bluetooth का ऐप इन्फो का पेज है। इसमें आपको स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होगा, इसमें आपको क्लियर कैच पे टैप करना है। तो आपका ये पेज आएगा, इसे ओके करना है। इस बार आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको नीचे दोबारा से क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका पेज आएगा डिलीट ऑल डेटा का, इसे ओके करना है। आपका इस बार यूजर डेटा के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने Bluetooth का डेटा क्लियर कर देना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना है क्या, मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग ठीक से कभी कभार काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे Bluetooth में keeps stopping की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। तो आपको नीचे की साइड एक ऑप्शन शो होता है reset wifi mobile and Bluetooth का, इस फर्स्ट ऑप्शन को टैप करना है, ठीक है। तो आपको इस पेज में जो तीन सेटिंग दिखाई दे रही है ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, Bluetooth, ये तीनों सेटिंग आपकी मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ओके करना है। आपको नीचे यहाँ पे थोड़ी देर में लिखा हुआ आ जाएगा network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस आपको बताए सारे आपको यूज करने से आपके Bluetooth की keeps stopping की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।